ट्रावलिंग लैपटोप्स तो यह अगर आपका कोई काम ऐसा है जागर आप चाहता ही ट्रावलिंग करते हो आपको लैपटोर सर्च और करें जो कि आपके लिए बैस्ट दिल हो एंड अगर आपका व्यड़े पचास अजार है यह वीडियो में श्पैशली आपके लिए खर यह प्लस भी अगर आपको traveling के related जा यह मतलब 2021 में जो laptop आपको best deal मिल रहे हैं मैं वो भी laptop आपको बताने वाला हूं तो बात करते हैं सीधा number 4 की number 4 की बात करूँ number 4 पर यार मैंने रखा है my notebook horizon को तो सबसे पहले मैं आपको बता दू यह laptop आपको 51,000 के budget में देखने को मिल जाता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता है मैं इस budget range में इस laptop को ना रखूँ because इसके दो reason देखने को मिलते हैं कि आपको build quality एंड उसके साथ specification बहुत अगड़े मिल जाते हैं एक इसका minus part भी देखने को मिलता है जो कि मैं आपको आगे जाके बताऊंगा लेकिक जब से पहले बात करते हैं इसके main specification की तो यह display की बात को 14 इंच full HD plus display मिल जाते हैं जो कि anti- 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है graphic card की बात करूं आपको विंडू 10 देखने को मिल जाती है प्लस बैंटरी की बात करूं आपको 10 hours का battery backup provider कर देता है price की बात करूं आपको 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाए तो मैंने आपको पहले ही repeat कर दिया अगर आप traveling videos करते हो अगर आपने वीडियो आइटिंग करने है फोटो आइटिंग करने है आपके लिए भी best deal है प्लस अगर आपको business के लिए चाहिए प्लस अगर आपको office के लिए accounting करते हो MS office पर काम करना है जो कोई भी loaded file पर काम करना है आपके लिए भी best deal होने वाले है प्लस अगर आप students पढ़ते हो पढ़ाते हो उसके बाद अगर आप online classes लगाते हो offline classes लगाते हो प्लस अगर आपने gaming VR भी करनी है आपको कोई भी problem नहीं आने वाली प्लस इसके साथ आपको HD web camera भी free देखनी को मिल जाता है अभी बात करते है किसके minus point की बात करो आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको upgrade करने का मतलो option नहीं मिलता 12GB तक भी नहीं देखने को मिलता अगर वो चीज़ मिलती है तो भाई मैस laptop को number 2 पर या number 1 पर ही रखता विकरस specification के according, build quality के according प्लस भी अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको typing जादा करनी पड़ती है data interest बगारा करते हो आपके लिए भी perfect deal होने वाला है तो आप जा सकते हो MI notebook origin के और आप देख ले ना बस आप इस तीज़ को धियान भी रखना कि आपको 8GB RAM मिल जाती है लेकिन आ आप इस laptop के और जा सकते हो यह laptop आपको 45,000 से लेके आपको 50,000 के बज़र तक देखने को मिल जाता है लाइक कि इसका बज़र कम भी देखने को मिल जाता है कई बार हमेशा नहीं होता लेकिन मैंने link पर वाइड किया आप चाहूर कर लेना अगर आपको सही प्राज में मिलता तो 16 refresh rate average display होता है इतना तगड़ा भी नहीं होता मतलब आप इतने price range में इतना expect भी नहीं कर सकते है कि आपको 144 refresh rate देखने को मिल जाती है प्रसेसर की बात करूं आपको i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाते expandable का option मिलता है आप 16 GB तक कर सकते हो प्लस आपको 5 GB SSD द देखने को मिल जाता है वह भी 2 GB के साथ आता देखने को ठीक है अप्रेणी system की बातों को Windows 10 मिल जाते है बैंटर की बातों को 8 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता है प्राइस की बात करो आपको 40 फाल से लेके 50,000 के ब्लेड में इस से इस पार फाल देखने को मिल बस आपने इतने द्यान में रखना है कि आपने जो रह में उसको अपगरेड कर लेना अगर आपको 8 GB देखने को मिलते हैं आपने 16 GB तक चल जाना मिनिमम 16 GB तक आपने चल जाना कर जो आपने चल जाना आपको बहुत एजी चलेगा कोई भी प्रॉब्लेमिश्यों आपको न निट्रो 5 की तो सबसे पहले मैं आपका जो कन्फ्यूजन है वो दूर कर देता हूं अगर आपको गेमिंग डिजाइन नहीं चाहिए तो आपके लिए प्रॉफट यूज करना है वीडियो एटिंग करना जाते हो फूर के वीगहार ट्राई करना जाते हो आपके लिए बहु आपके लिए प्रॉफट इल हो सकता है आप चागूर कर ले ना लिंक बगार है मैंने प्रवाइड किये हो है मैं दोनों की में स्पैस्पिकेशन की बात कर लेता हूं तो यह डिस्प्ली की बातों को 15.6 फुल एच्टी प्लस डिस्पेय मिल जाती जो की 16 रिफेश्ट के लिए गारेडी जuego बात करों मिल जाती फ्लस आपको फिंगर प्रेंट भी देखने को मिल जाता है बैंटरी की बात करों आपको सावन आवस का बैंटरी बैक कप परवाइड कर देता पर shines की बात तो इसका प्राइज आपको देखने को मिलेगा तो यह मैंनि को बदा आप इस PAL 7 के अभी बात करते हैं इस Nitro 5 की, तो डिस्पले की बातों को 15.6 इंच फिलस्टी प्लाइस दिस्पले मिल जाती है, जो कि I-PASS पैनल डिस्पले, जो कि 16 रिफ्रेशर के साथ देखने को मिलती है, परसेसर की बातों को AMD राजन 5 देखने को मिलेगा, स्टोरेज की बातों क 6 hours का battery backup provide कर देते हैं प्राइज की बात करूँ इसका प्राइज आपको 57,000 के बदर में देखने को मिल जाएगा तो यहर में अगर आपने यूज करना, कोई heavy software यूज करना, 4K में वीडियो ट्राइ करना है, अगर आपने गीमिंग करना है, जा अगर आपने कोई भी मतलो, कोई भी loaded फाइल पर काम वगार भी करना है, आपके लिए perfect deal हो सकता है, एंड अगर आपका विज़ पचास हजार से भी कम है, तो Acer, Acer, Acer 5 आपके लिए best deal हो सकती है, तो मैंने यार आपको बता दिया, जो भी आप इन में से लेना जाते हो, आप ले सकते हो, सभी के buying link मैंने description box में दिये हो है, प्लस अगर आपका विज़ चालिस हजार है, तीस हजार है, अगर आपका विज़ बीस हजार तक भी है, मैंन उनके भी वीडियो किया है, मैरे चैनल पर आपको देखने को मिल जाए कि कोई भी आपकी categories है, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, student हो, office बर के लिए चाहिए, gaming करने है, programming करने है, coding करने है, architecture हो, जा कोई भी आपने, कोई भी loaded file पर काम करना, आप सभी के लिए मैंने पहले ही वीडि आपको फॉलो, लिंक अपका रहा है, आपको description box में देखने को मिल जाए को चाहरू, कलना अभी मिलते है next वीडियो में, नहीं वीडियो को साथ, thank you करने हैं